नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel rewantraj mathematics में। दोस्तों, इस वीडियो लेक्चर में हम बात करने वाले हैं रीट शिक्षक भर्ती 2021 के लिए संस्कृत के मॉडल टेस्ट पेपर नंबर 36 के बारे में। यदि इससे पहले के टेस्ट आपने नहीं दिए हैं तो चैनल पर जाइए, आपको मिल जाएंगे। आज आपके 30 में से कितने क्वेश्चन सही होते हैं आपको लास्ट में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। विज्ञान के अपनी आरबीएससी की पाठ्य पुस्तकें चल रही है, तो सामाजिक भी हम जल्द ही शुरू करने वाले हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। सबसे पहले आपके सामने ये गद्यांश है, गद्यांश में से कुछ क्वेश्चन लिए जा रहे हैं। प्रश्न नंबर 31 से 60 तक के कुल 30 क्वेश्चन देखने वाले हैं। इकतीसवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। परोपकार है अत्र अत्र कै संधि। परोपकार में कौन सी संधि है? गुण, अयादि, पर रूप या पूर्व रूप। चार विकल्प आपके सामने हैं। तो साथियों, परोपकार जो शब्द है उसमें गुण संधि का प्रयोग हुआ है, गुण संधि है, पहला ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। प्रश्न नंबर 32 देखिए, वाचा अत्र किम कारकम। वाचा में कौन सा कारक है? चार विकल्प आपके सामने हैं। बत्तीसवां प्रश्न है, वाचा में कौन सा कारक है ये बताना है साथियों। कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक या अपादान कारक। तो साथियों, वाचा में कौन सा कारक है? करण कारक का प्रयोग हुआ है, दूसरा ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। प्रश्न नंबर 33 देखिए, परेशाम अत्र का विभक्ति, द्वितीया, चतुर्थी, षष्ठी या पंचमी। परेशाम में कौन सी विभक्ति का प्रयोग किया गया है साथियों, ये बताना है आपको। प्रश्न नंबर 33 आपके सामने अवेलेबल है। परेशाम में साथियों षष्ठी विभक्ति का प्रयोग किया गया है, तीसरा विकल्प बिल्कुल सही रहेगा। प्रश्न नंबर 34 की ओर बढ़ते हैं। कर्मणा इत्यत्र मूल शब्द है के, कर्म, कर्मण, कर्म या कर्मन। चार विकल्प आपके सामने हैं। प्रश्न नंबर 34 का राइट आंसर क्या रहेगा? कर्मणा में मूल शब्द कौन सा है दोस्तों? कर्मन है, विकल्प नंबर 4 बिल्कुल सही रहेगा। प्रश्न नंबर 35 देखिए, सदयम इत्यत्र क्या समास है? अवयवी भाव, द्वंद्व, क्रमधार्य या द्विगु। सदयम में कौन सा समास प्रयोग किया गया है साथियों? सदयम में साथियों अवयवी भाव समास का प्रयोग हुआ है। विकल्प नंबर 1 आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। प्रश्न नंबर 36 देखिए, सतपुरुषा इति शब्दस्य स्थाने प्रयुक्त सर्वनाम शब्दम लिखत। कदापि, ते, यतन्ते या परेशान। तो साथियों प्रश्न नंबर 36 आप लोगों की स्क्रीन पर है। सतपुरुषा इसके स्थान पर प्रयुक्त सर्वनाम शब्द तय होगा। दूसरा ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कर दीजिए। आपके लिए लगातार मॉडल टेस्ट पेपर लाए जा रहे हैं। सैंतीसवां है, संसारे परोपकार है अव से गुणों विद्यते इत्र इत्यत्र अव्यय पदम किम। इसमें अव्यय पद कौन सा है? से, गुणों, अव या संसारे। प्रश्न नंबर सैंतीस आपके सामने अवेलेबल है। सैंतीसवें प्रश्न का राइट आंसर क्या रहेगा साथियों? इसमें अव्यय पद अव है। आपका तीसरा ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। आगे एक बार फिर से आपके सामने गद्यांश आ रहा है, इसमें से आपको पढ़ करके आंसर देने हैं अब। तो प्रश्न नंबर अड़तीस देखिएगा। षड ऋत्व समायांति नव चेतना सचारणाय अस्माकं देशे वाक्य क्रियापदम किम। इस वाक्य में क्रियापद क्या है? समायांति, देशे, षड या ऋत्व है। प्रश्न नंबर अड़तीस का आपको राइट आंसर बताना है। इस वाक्य में क्रियापद कौन सा है साथियों? समायांति यहाँ पर क्रियापद है। पहला ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। प्रश्न नंबर उनचालीस देखिए, ऋत्व है इत्यत्र वचनम किम। ऋत्व है में कौन सा वचन है? एक वचन, बहुवचन, द्विवचन या लघु वचन। तो चार विकल्प आपको मैंने बताए। प्रश्न नंबर उनचालीस का राइट आंसर बताना है। ऋत्व है में साथियों बहुवचन है, ऑप्शन नंबर दो करेक्ट आंसर बनेगा। प्रश्न नंबर चालीस देखिए, मोदते अत्र क्या लकार है? मोदते में कौन सा लकार है? लोट लकार, लंग लकार, लट लकार या लृट लकार। चार विकल्प आपके सामने है साथियों। मोदते में कौन सा लकार है ये बताना है चालीसवें प्रश्न के अंतर्गत। तो मोदते में साथियों लट लकार है, विकल्प नंबर तीन करेक्ट आंसर बनेगा प्रश्न नंबर चालीस का। इकतालीसवां देखिए, वर्षा जले अत्र जले कस्य लिंगस्य द्योतक है। वर्षा जले में जल किस लिंग का द्योतक है? उभयलिंग से, नपुंसकलिंग से, स्त्रीलिंग से या किमपि नहीं। साथियों प्रश्न नंबर इकतालीस का राइट आंसर क्या रहेगा? आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। हमारे वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं ये भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। जल का जो लिंग है यहाँ पर नपुंसकलिंग रहेगा, ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल करेक्ट आंसर। प्रश्न नंबर बयालीस है, आकाशे इत्यस्य विलोम पदम लिखत, समीरे, सनीरे, गगने या पाताले। प्रश्न नंबर बयालीस आपके सामने अवेलेबल है। आकाशे इत्यस्य विलोम पदम लिखत, आकाश का यहाँ पर विलोम पद क्या हो जाएगा? पाताले। ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। प्रश्न नंबर तैंतालीस देखिएगा, गर्जंती इति पदम लंग लकारे परिवर्त्यत, गर्जंती का लिंग लक, लंग लकार में बदलना है इसको। एक गर्जन, एक गर्जन, एक गर्जंती या एक गर्जत।
चार विकल्प हैं। प्रश्न नंबर तैंतालीस का राइट आंसर क्या रहेगा? विकल्प नंबर एक बिल्कुल सही रहेगा, एक गर्जन बनेगा, पहला विकल्प बिल्कुल सही है। प्रश्न नंबर चौवालीस देखिएगा, विभाति कस्मिन लकारे वर्तते। विभाति में कौन सा लकार है? लोट लकारे, लट लकारे, लंग लकारे या लृट लकारे। चौवालीसवां का राइट आंसर बताना है। विभाति में साथियों जो लकार है वह है लट लकार। चौवालीसवें का दूसरा ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। प्रश्न नंबर पैंतालीस देखिए, अध्यापक छात्रों को पढ़ाता है, संस्कृत अनुवाद कुरुत। अध्यापक छात्रों को पढ़ाता है, क्या बनेगा इसका संस्कृत रूप? अध्यापक है छात्रान पठति, अध्यापक है छात्राम पाठयति, अध्यापक है छात्रान पाठयति या अध्यापक है छात्रम पाठयति। चार विकल्प आपके सामने है। पैंतालीसवें का राइट आंसर क्या बनेगा? अध्यापक छात्रों को पढ़ाता है, राइट आंसर बनेगा विकल्प नंबर तीन, अध्यापक है छात्रान पाठयति, तीसरा विकल्प बिल्कुल सही रहेगा। प्रश्न नंबर छियालीस देखिएगा, से माम पश्यति लट लकारे वाच्य परिवर्तनम कुरुत। इसका वाच्य परिवर्तन करना है। पहला विकल्प है तेन माम पश्यते, दूसरा है तया माम दृश्यते, तीसरा है तेन अहम दृश्यते, चौथा है तेन अहम दृश्य। प्रश्न नंबर छियालीस का राइट आंसर अब आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। सह माम पश्यति, इसका वाच्य परिवर्तन रूप होगा दोस्तों तेन अहम दृश्य, चौथा विकल्प बिल्कुल सही रहेगा। प्रश्न नंबर सैंतालीस देखिएगा, सीता स्वादिष्टम फलम खादति रेखांकित पदे प्रश्नम रच्यत। स्वादिष्टम की जगह क्या आएगा? पहला ऑप्शन है सीता कीदृशम फलम खादति, दूसरा है सीता कीदृश फलम अखादत, तीसरा है सीता कथम फलन खादति, चौथा है सीता केन फलम खादन। प्रश्न नंबर सैंतालीस का राइट आंसर रहेगा साथियों सीता सीता कीदृशम फलम खादति, ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल सही आंसर रहेगा। साथियों वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। अड़तालीसवां क्वेश्चन देखिए, बाल का नाम क्रीडनम महम रोचते रेखांकित पदे प्रश्न निर्माणम कुरुत। के क्रीडनम महम रोचते, केसाम क्रीडनम महम रोचते, कासाम क्रीडनम महम रोचते, का क्रीडनम महम रोचते। चार विकल्प आपको मैंने बताए। प्रश्न नंबर अड़तालीस का राइट आंसर क्या रहेगा? बाल का नाम आया, आया हुआ है तो यहाँ पर आ जाएगा केसाम क्रीडनम महाम रोचते, दूसरा विकल्प बिल्कुल सही रहेगा। प्रश्न नंबर उनपचास देखिएगा, शुद्ध पदम चिनुत। चार विकल्प आपके सामने हैं, आपको शुद्ध पद यहाँ पर चुनना है। प्रश्न नंबर उनपचास में।
आप जल्दी से इनको पढ़ लीजिए और बताइए राइट आंसर क्या रहेगा साथियों। उनपचासवें प्रश्न का राइट आंसर रहेगा साथियों पहला ही ऑप्शन महर्षि महर्षि पाणिनि संस्कृत व्याकरण से प्रणेता, पहला ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। आगे देखेंगे पचास नंबर, सहसा विदधीत ने सूक्ति समुचित पदेन पूर्यत। सहसा विदधीत ने रक्षाम, क्रीड़ाम, क्रियाम या क्रियाम, चार विकल्प आपके सामने हैं। प्रश्न नंबर पचास का राइट आंसर क्या रहेगा साथियों ये बताना है। तो राइट आंसर रहेगा साथियों ऑप्शन नंबर चार क्रियाम, सहसा विदधीत ने क्रियाम, चौथा ऑप्शन बिल्कुल सही है। प्रश्न नंबर इक्यावन, भाषा कौशल शिक्षण से उपयुक्त कर्मों अस्ति। भाषा शिक्षण कौशलों का उपयुक्त क्रम कौन सा है? बिल्कुल इजी क्वेश्चन है आप लोगों के लिए। राइट आंसर अब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। इक्यावन नंबर का राइट आंसर रहेगा श्रवणम भाषणम पठनम लेखनम, ऑप्शन नंबर तीन करेक्ट आंसर बनेगा। प्रश्न नंबर बावन देखिए, शिक्षण से सफलता निर्भरा अस्ति। शिक्षण की सफलता किस पर निर्भर करती है? छात्राणाम उपरि, शिक्षकाणाम उपरि, उभयो अभिभावकानाम उपरि। किसके ऊपर निर्भर करती है साथियों ये बताना है बावन नंबर में। तो राइट आंसर क्या रहेगा साथियों? शिक्षण से सफलता निर्भर अस्ति, तो यहाँ पर जो राइट आंसर रहेगा बावन का वो रहेगा साथियों ऑप्शन नंबर दो शिक्षण शिक्षकाणाम उपरि। प्रश्न नंबर तिरपन है, कक्षायाम अध्यापकस्य किम मित्रम। कक्षा में अध्यापक का मित्र कौन होता है? गीतम, पुस्तकम, दुग्धम या श्याम पट है। प्रश्न नंबर तिरपन आप लोगों के सामने है, कक्षायाम अध्यापकस्य किम मित्रम, तो कक्षा में अध्यापक का अभिन्न मित्र होता है श्याम पट, ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल सही रहेगा। प्रश्न नंबर चौपन देखिएगा, व्याकरणाध्ययने प्रमुख विधि के, व्याकरण अध्ययन की प्रमुख विधि कौन सी है? आगमन विधि, उच्च न्यायालय विधि, निगमन विधि या अनुवाद विधि। साथियों प्रश्न नंबर चौपन इंपॉर्टेंट है, व्याकरण अध्ययन की प्रमुख विधि है आगमन विधि, पहला ऑप्शन ही करेक्ट आंसर बन गया। आगे बढ़ते हैं, पचपन नंबर देखिए, मूल्यांकने चतुर्णा कौशलानाम परीक्षणार्थम का परीक्षा भवति। मूल्यांकन के अंतर्गत चारों कौशलों की चारों कौशलों की परीक्षा का परीक्षण किसमें होता है? मौखिक लिखित परीपासित परीक्षायाम, मौखिक लिखित परीक्षा से क्रीड़ा परीक्षा या व्यायाम परीक्षा। दोस्तों चारों कौशलों की यदि आपको परीक्षण करना है तो मौखिक लिखित परीक्षा से बिल्कुल राइट आंसर रहेगा दूसरा ऑप्शन। प्रश्न नंबर अगला देखिएगा, छप्पन नंबर, मौखिक मूल्यांकने न आयाति शलाका अंत्याक्षरी निबंध लेखनम हास्य कणिका। मौखिक मूल्यांकन के अंतर्गत कौन सा नहीं आएगा? छप्पन नंबर में आपको बताना है। तो राइट आंसर क्या रहेगा साथियों? मौखिक मूल्यांकन में निबंध लेखन जो है नहीं आएगा, तो ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल सही बन गया। प्रश्न नंबर सत्तावन देखिएगा, संहिता पाठ है, पद पाठ है इत्यादि नाम प्रयोगो अस्मिन विद्यो भवति। संहिता पाठ, पद पाठ इत्यादि में कौन सी विधि काम में ली जाती है? वाद विवाद विधौ, आगमन विधौ, निगमन विधौ, परायण विधौ। राइट आंसर क्या रहेगा सत्तावन का? साथियों, संहिता पाठ, पद पाठ इत्यादि में परायण विधि का प्रयोग किया जाता है, तो चौथा ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न नंबर अट्ठावन है, कक्षा शिक्षण से प्राण तत्वम। कक्षा शिक्षण का प्राण तत्व कौन होता है? लघुत्तरात्मक प्रश्न है, निबंधात्मक प्रश्न है, वस्तुनिष्ठ प्रश्न है या समस्यात्मक प्रश्न है? प्रश्न नंबर अट्ठावन का आपको राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है कि कक्षा शिक्षण का प्राण तत्व कौन होता है। दोस्तों लघुत्तरात्मक प्रश्न होते हैं, पहला ऑप्शन सही रहेगा। प्रश्न नंबर उनसाठ देखिए, शास्त्रात् कस्य विधे उदाहरणम? मौखिक विधि, परायण विधि, प्रश्नोत्तर विधि या वाद विवाद विधि। शास्त्रात् कस्य विधि उदाहरणम, शास्त्रात् किस विधि का उदाहरण है? राइट आंसर रहेगा साथियों कौन सा, जल्दी से बता दीजिए। शास्त्रात् कस्य विधि उदाहरणम। प्रश्न नंबर उनसाठ का राइट आंसर प्रश्नोत्तर विधि रहेगा साथियों, ऑप्शन नंबर तीन। शास्त्रार्थ जो है साथियों वह मौखिक विधि है, पहला ऑप्शन सही रहेगा। सॉरी, उनसाठवें का पहला ऑप्शन सही रहेगा। अगला है अधिगम साधनम नास्ति, अधिगम का साधन नहीं है। दूरदर्शनम, फलम, पुस्तकम या आकाशवाणी। तो राइट आंसर क्या रहेगा प्रश्न नंबर साठ का? साथियों साठवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा अधिगम का साधन फल नहीं है, दूसरा ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। तो साथियों ये थे आज के छत्तीसवें मॉडल पेपर के कुल तीस क्वेश्चन और तीस में से आज आपके कितने सही हुए वो बताएँ कमेंट बॉक्स में। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में। और दोस्तों ये चैनल जो है वो लगातार रीट शिक्षक भर्ती पात्रता परीक्षा के लिए लगातार आपकी तैयारी मजबूत करता जा रहा है। इसके लिए आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.